हर हाथ में हो जंडा हर घर में हो जंडा आईए अजारी के पच्छतरवे अमरित महोसो को बहुत ही धूमधाम से मनाए हम सभी अपने घर पर एक जंडा अवस्से लगाए नमस्कार ग्रामिड छेत्रों में बरतमान समय में सूरतेहाल क्या है देश जो है अमरित महोसो की तयारी कर रहा है और इस महोसो के लेकर के पंचायत अस्तर पर भी काफी जोर सोर से इसकी तयारिया हो रही है आज हम सिवान जिले के सबसे अंतिम छोर परिस्तित यानि पूर्वी छोर परिस्तित लकडी नभी गंज परखंड के पड़ोली पंचायत में है और यह पंचायत काफी चर्चाओं में भी रहता है और इस पंचायत के बहुत सारे लोगों ने अपने बिदोता से अलग संकिया है और ऐसे सक्सियत से आज मैं आपको परिचे करा रहा हूं जो परिचे का मोहताज नहीं है इनका पूरा परिवारिक पिष्ट भूमी समाज सेवा सजुड़ा है तो सबसे पहले मैं बतलाना चाहूंगा कि लकडी नभी गंज के परखंड के मुखिया संक्य अधिक् और पंचायत पड़वली की बरतमान मुखिया राम कुमार सिंग हमारे साथ हैं आए इन से जानते हों क्या कुछ कर रहे हैं बहुत बहुत भूँत धन्यवाद इतने दूर से चल कर और आप लोग हमारे पंचायत में आये पंचायत का हालता जानने के लिए इसके लिए हम लोगों ने चैन किया तो कहीं ने कहीं यह कैसा पंचायत इस पर सबकी निगार रहती है और आप तो खर पंचायत के परधान हैं मुखिया हैं तो आपकी जिमारी हो जाती है किस तरह की तयारी आप लोग कर रहे हैं हम लोग अभी लग गया है पच्छतारवा आजादी का करना है या किसे लग वना है लगाना है जिसे निर्देश आएगा हम लोग एतम लग जाएंगे और इसकी त्यारी के लिए में जो 75 से ही है उसको लेकर हम लोग काफी सजक रहते हुए आगे बढ़ते रहेंगे तो देखिए राष्टपिता महत्मा गाधी का सपना था ग्राम सवराज करने का मैंने चित्थी समवतवा हमको लेक दू दिन में लग रहा है क्या जाएगा अगर ऐसा कोई आता है चित्थि तो हम लोग बैठक करके उसको इनल करेंगे के कई से करना है तो चुकि आप लकडी अभी गंज परखंड मुखिया संकि अध्यक्षता भी कर रहे हैं पंचायत के तो मुखिया हैं ही, साथी साथ पूरे लकडी नभी गवद के प्रखंड के तमाम पंचायतों के मुखिया जन परतनीदियों का आप नेत्रितु करते हैं, तो ऐसे में आप लोगों के संग के दवरा कोई इस पर बैठा को गरा या कोई विचार बिमर्स या मनतर न है, इसमें कुछ हम लोग आपस में भी संग बनाना था, कि आपस में पहतकारी ये लोग जो है, जो भी मने कर्मी और गलत बेवार करते हैं, या तो किसी भी मने जन परतनीदिक साथ कोई गलत बेवार या थी समस्य आती है, या विकास के भी समझ में कुई ऐसी बाधा है, कुछ लोगों का जीते की प्रतनीदियों का एक संग बना कर हर पंचायत में अलग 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 पंचायतों कर एक संग पुड़ा पर्कावन सब्सक्राइब करें तो यह जो है प्रखंड कहा जाए कि इसमें जो भी पंचायत है उन तमाम पंचायतों में जो नौ निर्वाचित मुखिया जन परतनिधी चुनाओ जीत करकाये हैं उसमें अगर बिद्वता की बात करें उन्हों की बात करें शिक्षा युगता की बात करें तो सबसे पहले नाम मुखिया राम कुमार सिंग काता है तो ऐसे में जो आपके पास है जो केस्नल एसकील है अब रहाँ आरह मेरे पत्नी चुनावजिती है और से लेकर फिता इस लेकर और हम लोग जो है लगतार समाज से वह में लगे वा है कजिग जीद चत्र में सहांता हो, किसी के साधि विवा सके सारा करना हो, स्वास्थ के सम dead में खांस कर जुकि मैरे दू भाई और डिड कर हैं, एक सिस्यर्गी भी से सखिग हैं, जो भी प्रोब्लेम आती है उसमें लोग जो आते हैं, राय विचार मियोंस लेते हैं, कुछ रहता मागते हैं, तो जितना हो सकता है, अपने तरब से, हम लोग हर समभा प्रयास करते हैं, उसके बाद मने किसी करीब का साधी भीवाँ है, कभी माधी किसी को हो गया, उसको कुछ पैसा का जुरूरता है, हल इसमें लेकर और अभी तक हम लोग लगतार लगे हुए है और आने वाले समय में भी ईजीत और हार्ट होती रहेगी इसमें कोई नहीं है लेकिन उसके बाद मैं लागतार पांग साल पब्लिक के लिए थूड़ा पंचाइटी राजबिवस्ता में कहीं कहीं पंचाइटों में परभार को ले करके भी मामला उल्जा हुआ है वाट सदस्यों और मुखिया के साथ समन्में और सम्मन्द सही डंक से नहीं बन पारा है विकास कार्जबाधित हो रहा है तो आपके यहां पंचायत में क्या इस्तिति यहां उसते्च की कोई मतलब बिरुधाबहास या बेवधान इस्तुरा का कोई मामले समन्ने तो नहीं आ सबस्क्राइब कि रोजगार सेवक जो कैसे काम कर रहा है तो हमारा और आप उसके विवाद पंदिर बड़ करता है में जरुए नहीं है कि जो अभी परतमान में है उसको हम ट्रांसवर करा के दूसरा लाए तो उससे अच्छा काम करेगा हमारा विवाद के सांथ कैसा रहेगा या पंचायत मे अपना मुनेटिंग करना देखते है रहना तो सही तरीका सब काम कर रहा है तो उसमें बिरोधवास वाली बात आ नहीं रही है हमको अपने समतला में हमारा पॉबली कहीं से ठोगी का सिगार ना हूँ देखिए मुख्या जी ने बहुत महत्पूर बात कही बहुत सारे पंचायतों में ग्राउन रिपोर्ट हम ले रहे हैं वहां की स्तिथी थोड़ा सा हम देख रहे हैं कि वहां बेवधान उत्पन हो रहा है विकास कार्ज बाधित नहीं हो रहा है लेकिन लकडी नवी गंज परखंड के पड़ोली पंचायत के बरतमान मुखिया राम कुमार सिंग को लगता है कि ये तमाम विशम परिस्तिथियां जो भी बनती हैं उनको हमलों चुनवती के रुप में स्विकार करते हैं और हमारे पंचायत में दूर दूरता किस तरह का कोई ब्योधान या बिरोध दोर सौपा है बड़ी जीमारी कंधोपदी है बखुबी इसको पूरे मंदारी समय निभाओं और ग्राम सावराज को पड़ावली में स्थापित करूं तो उमीद करते हैं कि इसी तरह से आप ग्राउन रिपोर्ट के माध्यम से तमाम अलग अलग पंचायतों की समस्याओं से आउगत होंगे जन परतनिदियों का काम करने का अंदाज कैसा है वह किस दंग से काज कर रहे हैं यह तमाम चीज़ें आप तक पहुंचेगे तो सवतनतरता दिवसका उसरपर और सावन का पवित्र माह भी चल रहा है और मुहरम का महिना मुसलिम भाईयों का भी चल रहा ह आज कल मुहरम का भी तेवार है सबसे पहले मैं मुसलिम भाईयों को बहुत वह सुभकामना देना चाहते हैं और आज कि सावन की अंतिम समारी है इसने सभी महिला परतियों को भी अपने तरब से और सभी पंचायत के लोगों को सावन की भी बहुत बहुत हर्दिक सुभकाम देना चाहते हैं और आने वाले समय में 15 सामने आ रहा है इसमें आपने पंचायत की सभी जनता से अपील करूंगा की इसमें बढ़ चार कर भाग लें पार चुकि पच्छातरमा यह अमरीत महस्व मनने जा रहा है इसले इसमें काफी मैंने बिनम्रनी वेदन हम आपके चैनल के माते हम से पंचायत वासियों से करना चाहता हूं कि वह आए और इसमें पर्चर के भाग लें और हम सभी लोग मिलकर सतंतरता का हम सभी मिलकर यह अमरीत महस्व को एक अच्छा तरीका से मनाए और साथ मेरा अक्षा मंदन भी इसी सावन मास में संपन होने जा रहा है इसमें अपने सभी भाई और वहन का जो आपसी में पाइचारा का जो व्रत है इभी अच्छा से मने इसके लिए भी मैं सभी अपनी पंचायत वासियों को बहुत बहुत दिन बाद देना चाहते हैं